हेलो बच्चों, welcome to PVR study. उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई एकदम बढ़िया चल रही है। सही समय और सही दिशा ज़िंदगी में ये दोनों बहुत ही ज़रूरी हैं। सही समय और सही दिशा का अगर ज्ञान ना हो तो सुबह का उगता हुआ सूरज भी ढलता हुआ दिखाई देता है। इसी तरह ज़िंदगी में अभी आप लोग छोटे हैं, नाइन्थ टेंथ में पढ़ रहे हैं, तो आपको कोई भी काम अगर करना है तो सही समय पर करें और सही दिशा में जाएं। यहाँ सही दिशा का मतलब समझ रहे हो? क्लास तो मैं शुरू करने चल रहा हूँ, थर्टीन पॉइंट एट पढ़ेंगे आप पूरा, आज सारे क्वेश्चन होंगे इस क्लास में। लेकिन एक चीज़ समझ लेना, सही दिशा का मतलब ये है कि अगर आपने अभी कुछ बनने का टारगेट बनाया है, जैसे आपको बड़ा होकर के आईएएस बनना, पीसीएस बनना, आपको प्रधानमंत्री बनना है, है ना, मतलब क्या बनना है आपको उसके अकॉर्डिंग चलना है, ऐसे सब्जेक्ट पढ़ने हैं। आगे इलेवन ट्वेल्थ में जाओगे तब इसको बोलते हैं सही दिशा। और ऐसे लोगों की संगति भी करनी है, ऐसा नहीं कि चल बे चल घूमते हैं, चल पढ़ना लिखना क्या होता साले, पढ़ के क्या करोगे। तो ऐसे लोग का क्या है, संगति गड़बड़, मतलब तुम दिशा में गलत जा रहे हो। ऐसे लोगों के पास बैठो, ऐसे दोस्त बनाओ जो तुम्हें आगे बढ़ाने के लिए कुछ करें, मतलब सही दिशा में, इसी को बोलते हैं। समझ रहे हो ना? चलिए, तो थर्टीन पॉइंट एट होगा भैया। थर्टीन पॉइंट एट में सारे क्वेश्चन होंगे आज, बहुत ही बेहतरीन तरीके से पढ़ेंगे हम लोग। उसके पहले अगर आप टेलीग्राम पे अभी तक नहीं ज्वाइन किया है तो PVR Study को ज्वाइन कर लें, जिससे कि आपको सारी क्लास टेलीग्राम पे मिले, क्योंकि इसमें सारी नोटिफिकेशन, सारी क्लास, पीडीएफ सब मिलता है। ठीक है, नाम है PVR Study. आगे बढ़ते हैं। ये सभी कटोरा, भगोला, टमाटर आप देख रहे होंगे। ये क्या है पता है? ये है आ, इस सेमी स्फेयर, अर्धगोला है। क्या बाबू, ये अर्धगोला है, सेमी स्फेयर है। ये नगाड़ा जैसे आपको दिख रहा होगा ना, सेमी स्फेयर इसी को बोलते हैं। ये आपको एक कटोरी दिख रही कांच की, लग रही ना, ये क्या है? सेमी स्फेयर, अर्धगोला। आपके घर में कटोरी होगी, कटोरा होगा, भगोना होगा, बोलो है कि नहीं? नहीं है तो गेंद लेके उसको फोड़ डालना, आधी आधी कर लेना, वही हो जाएगी। ठीक, ये क्या है? पूरा गोला है, ये संपूर्ण गोला, जैसे गेंद हो गया या कोई आजकल ठंडी आ रही तो ठंडी है तो ऊन, जिससे माताएं बहनें भाभियां लोग क्या बनाती, स्वेटर वगैरह, ऊन का गोला देखे हो ना, वो क्या होता है, स्फेयर जैसे होता है। बात करते हैं आगे, आ, इसमें क्या क्या पढ़ना है। चैप्टर का नाम है पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन, यानी Surface Area And Volume. क्या है? Surface Area And Volume, ये चैप्टर का नाम है मेरे भैया। तो इसमें आगे बढ़े हम लोग, बाकी तो सारे पढ़ ही लिए हो पीछे का जितना भी क्वेश्चन चैप्टर था। कोई डाउट किसी को तकलीफ तो बता देना। चलो भाई क्वेश्चन में आ जाते हैं बाबू। चलो क्वेश्चन देखो, हिंदी में इधर साइड में आपको दिख रहा है, मैं इंग्लिश में इसको पढ़ के सुना दूंगा, ठीक है, किसी को टेंशन नहीं लेने का। अरे बाबा चलो, आ, दिख रहा है ना, एकदम अच्छे से क्वेश्चन दिख रहा है, बहुत अच्छा दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। ज़्यादा जूम करूंगा तो जूम तो मैं कर सकता हूं लेकिन फट जाएगा क्वेश्चन, तो पढ़ लीजिए। मैं इंग्लिश में पढ़ के सुना देता हूं, फिर मैं इसको हल करना शुरू कर दूंगा, ठीक है। कह रहा कि हिंदी वाले तो पढ़ ही रहे हो, इंग्लिश में सुना देता हूँ, एक मिनट रुकना। कह रहा find the volume of, find the volume of sphere whose radius is 7 centimetre. Find the volume of sphere यानी उस गोले का आयतन ज्ञात कीजिए जिसकी त्रिज्या 7 सेंटीमीटर दी गई है। मतलब नीचे देखो दी गई है, इसमें दो पार्ट है, तो बहुत सिंपल है। क्या निकालना है भैया, निकालना क्या है? वॉल्यूम यानी आयतन, किसका? गोले का यानी स्फीयर का। तो चलो लिखो फटाफट, अ volume of sphere, Hindi medium वाले लिखेंगे गोले का आयतन, ठीक है, इंग्लिश वाले लिखेंगे वॉल्यूम ऑफ स्फीयर, हिंदी वाले लिखेंगे गोले का आयतन। लिखो भैया, चलो फटाफट हल करते हैं। क्या लिखोगे? अ वॉल्यूम ऑफ स्फीयर, ये थोड़ा हैंग करने लगा मुझे लग रहा है। गोले का आयतन बराबर क्या हो जाएगा? Four upon three pi R का क्यूब, ये फार्मूला होता है, होता है ना। देखो अभी दिखाया था ये four upon three pi R का क्यूब, यहाँ दिख नहीं रहा है क्या आपको? आ, थोड़ा सा रुक जा भैया, रुक जा बाबू, रुक जा ना। ये देखो दिख रहा ना आपको, four upon three pi R cube. तो ये क्या करोगे, फार्मूला आप पुट कर दोगे इसमें ले आकर के, और हो गया आपका आंसर। चलो फटाफट, चलो भैया, गोले का आयतन क्या, चार बटा तीन पाई आर का क्यूब। तो फर्स्ट देखिए इसमें दो पार्ट है, दिख रहा है ना आपको, सेवन सेंटीमीटर है पहला। तो भैया यहाँ पे बाबू चाहे तो फर्स्ट नंबर यहाँ पे पार्ट डाल लेना आप लोग, ये फर्स्ट है, इसको इधर साइड में लाके हल करेंगे तो ये हो जाएगा चार बटा तीन और पाई आर का क्यूब। आर का क्यूब मतलब जान रहे हो, आर का घात तीन का मतलब जानते हो बेटा, जानते हो भैया? इसका मतलब होता है आर गुणा आर, कितनी बार? तीन बार, क्योंकि तीन घात लगी है, तो इसका ये मतलब होता है। यहां पर पाई का मान बाईस बटा सात रख दीजिए, कितना? बाईस बटा सात, और आर का घात तीन है इसलिए आर को तीन बार, और आर का मान सात है इसलिए इसको सात गुणा सात, एक सात से एक सात कैंसिल। अब देखो आगे बढ़ते हैं, कोई तकलीफ नहीं किसी को, कोई परेशानी नहीं, आगे बढ़े, ठीक है। अब देखो बच्चा यहाँ पे समझना है, क्या समझना है, इनको हल करना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। अ, इसका आंसर लगभग में आएगा पॉइंट में। देखो चार का इसमें गुणा करोगे तो चार दूना आठ, चार दूना आठ, यानी फोर का जब करोगे ट्वेंटी टू फोर जा एटी एट, और इसको सेवन का सेवन में करोगे तो ये हो जाएगा फोर्टी नाइन।
अपान नीचे हो जाएगा थ्री, ठीक है। इनका 88 का जब गुणा करोगे, मल्टीपल करोगे 49 में बाबू, तो कितना आएगा? 43 पॉइंट समथिंग आएगा ना। करो 43 या 1 टू 12 आएगा। मल्टीपल करना नहीं आता तो मुझे बता देना। सभी समझ रहे हो? ये थोड़ा हैंग कर रहा है, रुक जाना एक मिनट, मैं इसको बंद कर देता हूँ। इसमें कई सॉफ्टवेयर ओपन है इसलिए थोड़ा थोड़ा चुट पुट कर रहा है। ए रुक जा रे बाबा, रुक जा ना तू, कई बार खुला है ना इसलिए हैंग कर रहा थोड़ा। चलो ठीक है, अब इनको भाग करेंगे भैया। क्या करेंगे बाबू? इनको भाग करेंगे। भाग करोगे तो कितनी बार जाएगा? अब तीन से तो तुम भाग कर ही सकते हो, तीन का इसमें भाग करोगे तो कितनी बार जाएगा? देखो तीन एक कम तीन, सिंपल सा है, ये हो जाएगा तेरह, तो तीन चौक बारह, ठीक है। फिर ये हो जाएगा एक, ये हो जाएगा ग्यारह, तो तीन त्रिका नौ। अब इसमें दो बचेगा, ये हो जाएगा बाईस, तीन सते इक्कीस, और फिर एक शेषफल बचा रहेगा। तो आप कह सकते हो कि चौदह सौ सैंतीस इंटू वन अपान थ्री, सही बटा में चेंज कर सकते हो, है ना भैया, कर सकते हो ना। तो इसको आप ऐसे लिख सकते हो, कैसे? चौदह सौ सैंतीस इंटू वन अपान थ्री, ये क्या हो गया? आ, सेंटीमीटर में दिया था ना, हम्म सेंटीमीटर में दिया था, ये आयतन है तो सेंटीमीटर का क्यूब या घन सेंटीमीटर। इसको दशमलव में बदल लोगे बेटा तो कितना आएगा भैया? दशमलव में हर कोई बदल लोगे ना, कोई दिक्कत नहीं है। तीन से इनको भाग कर लो, लास्ट में एक शेषफल बचा था, ऊपर दशमलव बढ़ा के जीरो उतारोगे तो तीन बार जाएगा। आप पॉइंट में तीन तीन लगा सकते हो, तो इसका आंसर आप ये भी लिख सकते हो, क्या चाहे तो वो लिख लो या फिर one four three seven point three three ये भी हो सकता है सेंटीमीटर क्यूब। देखिए समझने में थोड़ा टाइम लग सकता है, बाकी कोई दिक्कत नहीं। आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका सेकंड पार्ट देखो मेरे भैया, इनका पीडीएफ मैं हल करा हुआ पूरा पूरा टेलीग्राम पे भेज दूंगा बच्चा, ठीक है बाबू। चलो अगला, इसका सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट में क्या कह रहा था देखो, यहाँ पे आओ, चलो सभी बच्चे आ जाओ, बच्चे एंड बच्चियां आ जाओ। सेकंड पार्ट देखो भैया बाबू क्या कह रहा था, कुछ नहीं कह रहा अरे दादा, वही तो बोल रहा है। ये त्रिज्या दिया है बस, रेडियस उसमें सेवन दिया था, इसमें जीरो पॉइंट सिक्स थ्री दिया है, बाकी वही तो सब है, कुछ अलग थोड़े बोल रहा है उसमें। चलो इसमें भी आयतन निकालना है, गोले का आयतन, इसको हम इंग्लिश में लिख देंगे volume of surface, sorry sorry sphere, लिखो आगे। चलो अ वॉल्यूम ऑफ स्फीयर, Volume of sphere S P H E R E equal four upon three pi R cube. थोड़ा ये हैंग कर रहा है आज पैनल, रुक रुक के चल रहा है ना। चलो तो भैया फोर अपान थ्री पाई का वैल्यू रख दो twenty two upon seven into R का वैल्यू कितना है जीरो पॉइंट सिक्स थ्री। तीन बार इसको करना है। उम्मीद है सबको दिख रहा है, नहीं दिख रहा तो नीचे एक बार और कर लो बस, ठीक है। हम एक काम करते हैं, यहाँ पे थोड़ा कम अच्छा लग रहा है, सुंदर नहीं लग रहा है ये, इसको सुंदर बनाते हैं। आ, देखो सुंदर लगने का ये मतलब है। ए भाई चल जा यार, कहाँ गया तू? हाँ हाँ, ये मतलब रे बाबा रुको, इधर थोड़ा इसको जगह चाहिए था बस। इंटू जीरो पॉइंट सिक्स तीन, बस यही साइड में रहता तो ज़्यादा अच्छा लगता है, सुंदर लगता है, ठीक है। अब इनको सात से काटेंगे तो आपको पता है कि सात नवाई तिरसठ, तो जीरो पॉइंट नाइन आएगा। क्यों भैया आएगा कि नहीं? गलत है, गलत काहे को है देखो बता रहा हूँ। ये गलत काहे को है, ये जीरो पॉइंट जीरो नाइन आएगा, काहे को पता है तुम्हें? देखो यार एक्चुअली में क्या है ना, ये जीरो पॉइंट छः तीन है, अगर इसको नौ से भाग करेंगे तो ये ऊपर दो अंक पर दशमलव है, तो ये तिरसठ बटा नौ सौ आएगा अगर दशमलव हटाओगे। बोलो आएगा ना भैया, आएगा ना बाबू? तो जब आप इनको भाग करोगे तिरसठ में नौ सौ से, अब समझना, तो ये नौ सौ है, ये तिरसठ है, इसमें भाग जाएगा नहीं, तो सबसे पहले जीरो बार जाएगा, जीरो ले जाओगे तिरसठ उतारोगे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई मतलब नहीं हुआ। अब ऊपर क्या करोगे, दशमलव बढ़ाओगे, यहाँ पे जीरो उतारोगे, लेकिन फिर भी कुछ नहीं हिलने वाला है क्योंकि अभी भी वो बड़ा है, यहाँ जीरो उतारने के बाद भी। तो कहोगे एक बार दशमलव बढ़ाएं फिर जीरो उतार लेंगे, नहीं रे बाबा नहीं, एक बार दशमलव बढ़ाने पे आप एक ही जीरो उतार सकते हो एक साथ में, एक साथ में दो जीरो नहीं। किसी की शादी होती तो एक दुल्हन मिलती है, ऐसा नहीं साली को भी लिया घर साथ में, नहीं ऐसा नहीं हो सकता, अन्याय हो जाएगा, ठीक है। तो क्या करेंगे, एक ही जीरो यहाँ उतारेंगे, दो नहीं। अब दूसरा सिस्टम, अगर हमें एक जीरो और चाहिए तो ऊपर जीरो बढ़ाते हैं, नीचे भी जीरो उतार लेते हैं, ये करते हैं, ठीक है, समझ रहे हो। तो जब एक जीरो फिर बढ़ाएंगे तब यहाँ एक जीरो और उतारेंगे, इस तरह से। अब ये बड़ा हो गया इससे, अब ये नौ बार जाएगा। ए भाग तो सात से करना था रे बाबा, ये कहाँ दिमाग जा रहा है मेरा? हाँ सात से करना था ना, ये सेवन था, ठीक है कोई बात नहीं। चलो जो मैं किया इतना सब सही है अपनी जगह, यही यहाँ थोड़ा सा गड़बड़ लग रहा है आप लोगों को, तो कोई बात नहीं। नौ से भाग करोगे तो उतना जाएगा, यहाँ सात रहेगा। एक मिनट रुकना रुकना, सब सही है, कुछ गड़बड़ नहीं, केवल नौ और सात में हेरा फेरी हो गई बस। यहाँ पे सात रहेगा, यहाँ पर भी क्या रहेगा, सात रहेगा बस। क्या रहेगा, सात, ये हो जाएगा सात सौ। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं किसी को, नहीं ना। सात का भाग करोगे सात नवाई तिरसठ, अब भैया तिरसठ और डबल जीरो घटेगा, हो जाएगा खत्म, इसलिए जीरो पॉइंट जीरो नाइन आया। सभी समझ गए ना? हम्म, कोई दिक्कत नहीं। चलो आगे बढ़े। चल भैया, तो ये उम्मीद है आप लोग समझ गए, नहीं समझे तो वीडियो को पीछे करके लिख लेना मेरे बाबू। आगे बढ़ूं, चलो। अब सात का तो हिसाब हो गया। अब देखो जीरो पॉइंट जीरो नाइन जो आया है उसमें तुम तीन का भाग कर लो। काहे को, इस तीन से हम इसको काटने वाले हैं। देखो इसको काटेंगे क्या आएगा, यहाँ भाग करके दिखा देता हूँ क्योंकि मुझे हल करना जरूरी है आपको सिखाने के लिए। ऊपर दो अंक पर दशमलव है तो ऊपर से अगर दशमलव हटा दें तो नीचे दो जीरो बढ़ाना पड़ेगा। जानते हो कि नहीं इसको तुम भैया, जानते हो कि नहीं? ऊपर दो अंक पर अगर दशमलव था, हमने ऊपर से दशमलव हटाया तो दो जीरो, तीन एकम तीन, तीन त्रिका तीन एकम तीन, जीरो जीरो, यानी फाइनल में वन अपान हंड्रेड आया, एक बटा सौ। बोलो आया ना? एक बटा सौ को तुम क्या लिख सकते हो रे बाबा, जीरो पॉइंट जीरो वन, दो अंक पे दशमलव ना, जीरो पॉइंट जीरो वन, यानी इसको काट करके हम लिख सकता हूँ जीरो पॉइंट जीरो वन। ए जीरो वन की जीरो तीन यार क्या हुआ है, कहाँ जा रहा है, कौन सी दुनिया में जा रहा है तू? तीन तरीका नौ, तीन रहेगा यहाँ, यहाँ तीन रहेगा रे बाबा, यहाँ पे तीन रहेगा रे भैया, ठीक है। हम्म, कोई दिक्कत नहीं किसी को। आप लोग सोच रहे होंगे बार बार काहे को तीन पाँच कर रहे हैं, ऐसा हो जाता है कहीं कहीं। तो ये तीन से आपका डिवाइड हो गया, ठीक है, तीन त्रिका नौ, तीन एक कम तीन। चलो आगे हल कर लेते हैं। नहीं समझ में आया तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना बच्चा, सब आएगा एकदम अच्छा बिंदा। बैटरी चार्ज है ना, ठीक है। चलो आ जाओ। अब ऊपर बचा है फोर और ट्वेंटी टू, फोर का ट्वेंटी टू में मल्टीपल करोगे एट्टी एट हो जाएगा, इंटू ये जीरो पॉइंट जीरो तीन इंटू मल्टीपल कर लो सबका, जीरो पॉइंट जीरो नाइन और ये जीरो पॉइंट कितना, अगर मैं इसको तीन से काटता तो तीन दूना छः टू वन आता ना, बात वही हुई, चाहे उसको करते चाहे इसको करते वही बात हुई। जीरो पॉइंट सिक्स तीन इंटू जीरो पॉइंट सिक्स तीन, ठीक है। और नीचे देखो सब कट चुका है, मुझे लगता है कुछ नहीं बचा है। क्यों? इसका फट से मल्टीपल करो फिर मुझे बताओ, मैं चार्जर इसका लगा देता हूँ लैपटॉप का। चलो जल्दी करो, कितना आएगा भैया? करो फटाफट 88 का मल्टीपल करो, जल्दी करो, मैं चार्जर लगा देता हूँ बस इसमें, एक मिनट। ओए रुक के, हो गया, आगे बढ़े, चलो डन। बस यही फाइनल आंसर है आपका जो भी आया। आगे बढ़े, चलो इनका सब का गुणा कर लोगे बेटा। देखो BASIC MATHS आपको बहुत अच्छे से मैं पढ़ाया हूँ, तो ये मल्टीपल करोगे 1.047 लगभग समथिंग आएगा। हम्म, अ, 4781 गुणा तो कर ही लोगे तुम। स्फेयर था तो ये किसमें दिया गया था, रुको, मीटर में दिया गया था ना, तो ये मीटर का स्क्वायर आएगा जो भी आएगा बस। ये क्या आएगा, मीटर का स्क्वायर। लेकिन ये वॉल्यूम है, ये वॉल्यूम कभी स्क्वायर में नहीं आता, वॉल्यूम हमेशा, अ, घन मीटर में आता है, मीटर क्यूब। इसको एक काम और भी कर सकते हो, क्या, इतना लंबा नहीं लिखते कहीं आंसर, 3 अंक पर लिखते हैं लगभग में, 3 अंक दशमलव के बाद या 4 अंक, तो इसको इतना भी लिख सकते हो, zero point one point zero four seven metre का क्यूब, ठीक है, 2-3 अंक तक ही लिखा जाता है। तो ये आपका पहला कंप्लीट हो गया। इस तरह से बहुत टाइम लग जा रहा है यार, मुझे बहुत फास्ट हल करना पड़ेगा, नहीं तो फिर आप कहोगे यार ये तो बड़ा टाइम लग रहा है, लेकिन समझना भी है तो ना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखो बच्चा, ध्यान से समझो क्या कह रहा है। कह रहा है कि उस डोस गोलाकार, ये कुछ गड़बड़ लिखा है मुझे लग रहा है, डोस क्या है इसको इंग्लिश में बता देता हूं, ठोस है ये, ठोस क्या है, ठोस होना चाहिए, डोस क्या है, डोस तो गलत है। उस ठोस, ठोस मतलब सॉलिड, ठीक है भैया बाबू, क्या ठोस गोलाकार गेंद द्वारा हटाए गए विस्थापित, विस्थापित पानी का आयतन ज्ञात कीजिए, जिसका व्यास दिया है 28 सेंटीमीटर। मतलब एक गेंद है जो पानी में फेंकी जाती है तो वो कितना पानी हटाएगी। आपने बचपन में देखा होगा अगर कहीं पानी भरा तालाब गढ़िया में एक ढिल्ला मारते हैं तो क्या होता है, छप्पा से होता है। इसका मतलब जानते हो, अगर कोई स्विमिंग पूल में कोई लड़का या लड़की कूद रही है घम्बे उघारे तो क्या होता है, पानी ऐसे उछलता है ना, मतलब छिट्टा पड़ता है ना, तो क्या होता है, वो वस्तु या इंसान जो पानी में जा रहा है उसका जितना क्या है आयतन है, एक प्रकार से बात करें उसका जितना आकार है उसके आकार के कुछ हिस्से के बराबर, वजन के बराबर पानी इधर उधर हो जाता है ना, तभी तो आदमी पानी में समाता है। हाँ बताओ, एक गिलास में पानी भर लो पूरा फुल और उसमें एक कंचा डालो कांच का, देखो क्या होगा, पानी बाहर निकलेगा कि नहीं निकलेगा? क्यों? क्योंकि कंचा जितनी जगह ले रहा है उतना पानी बाहर बह जाएगा। अच्छा होता चाहे देख लेना, पूरा पानी भर लो गिलास में, बिल्कुल जगह ना रहे, फिर डाल के देखो।
अरे बाल्टी में तुम पूरा पानी भर लो घर में, उसमें लोटा डुबाओ तो क्या होगा, लोटा जैसे डुबाओगे वैसे पानी बाहर छलक जाएगा। तो वैसे ये कह रहा है कि गेंद जो है ठोस गोलाकार गेंद द्वारा हटाए गए पानी का वॉल्यूम आपको निकालना है, जितना पानी विस्थापित हो रहा है, जिसका व्यास दिया है 28 सेंटीमीटर। चलिए हल करते हैं। लिखो वॉल्यूम ऑफ स्फीयर, क्या लिखोगे? वॉल्यूम ऑफ स्फीयर हिंदी में लिखोगे गोले का, गोले का आयतन। क्या लिखोगे भैया? गोले का आयतन। अ, गोलाकार गेंद है तो आप ये भी लिख सकते हो गोलाकार गेंद का आयतन। लिखो गोलाकार गेंद का आयतन, गोलाकार गेंद का आयतन क्या होगा? वही जो गोले का आयतन होता है चार बटा तीन पाई आर क्यूब। तो कर लो क्वेश्चन हटा लो, चार बटा तीन पाई आर क्यूब। आज ये डिस्टर्ब कर रहा है, हैंग कर रहा है पूरा पूरा ये, तो मान रख लो सारे। रेडियस दिया ट्वेंटी एट, याद रखना। देखो बाबू इनको यहाँ साइड में कर देता हूँ, थोड़ा सा देख लो आप लोग। रेडियस दिया है, व्यास दिया, व्यास डी बराबर कितना दिया है ट्वेंटी एट, तो आर बराबर हो जाएगा डी अपान टू, ये सबको पता है। तो आर बराबर हो जाएगा twenty eight upon two equal one four fourteen centimetre. इसे याद रखना मेरे भैया बाबू, ठीक है, याद रखना इसे। चलो तो ये हो जाएगा चार बटा तीन पाई का मान रख दो बाईस बटा सात, बाईस बटा सात इंटू are का मान ट्वेंटी एट का मतलब कितना आ गया चौदह, फोर्टीन। तो गुणा कर लो फोर्टीन का तीन बार, सात से करो सात दूना चौदह। अब क्या होगा यहाँ पर ध्यान, ध्यान से समझना, इन सबको आपस में मल्टीपल करो। तो मल्टीपल करोगे मेरे भाई तो क्या होगा, कर लो बाबू, इनका फोर में करोगे तो एट्टी एट होगा, और फिर फोर्टीन का फोर्टीन में करोगे, आपको पता है कि चौदह का स्क्वायर कितना होता है, एक सौ छियानवे होता है, होता है ना वन नाइन्टी सिक्स। तो वन नाइन्टी सिक्स इसका स्क्वायर हो जाएगा इंटू टू, यानी one ninety six into two upon three. कोई डाउट नहीं किसी को? नहीं ना? चलो अब क्या करेंगे, सारे नंबर्स का गुणा कर लो, चौंतीस हजार चार सौ छियानवे लगभग आएगा। कितना आएगा? चौंतीस हजार चार सौ छियानवे। गुणा करना नहीं आता तो मुझे बता देना।
चौंतीस चार नौ छः डिवाइड करोगे तीन से। देखो तीन से भाग करने पे कितनी बार जाएगा जानते हो? देखो बहुत सिंपल है। देखो भैया इनको तीन में जब भाग करेंगे बाबू तो तीन का भाग पहली बात तो सीधा सीधा इसमें चला जाएगा एक में, तो तीन एक कम तीन, इसमें भी चला जाएगा तीन एक कम तीन, बचेगा एक हो जाएगा चौदह, तो तीन चौक बारह, अब बचेगा दो, ये हो जाएगा उनतीस, तो तीन नवा सत्ताईस, सही जा रहा है ना? हाँ तीन नवा सत्ताईस, उनतीस था, दो बचा है, ये छब्बीस हो गया, तो तीन अठे चौबीस। देखो समझना, वो छब्बीस था चौबीस हुआ, दो बचा शेषफल, यानी दो शेषफल बचा है, तो उसको हम ऐसे लिख सकता हूँ दो को कैसे, जो शेषफल बचता है उसको सही बटा में बनाते नहीं है। अरे शेषफल दो बचा है, भाग तीन से किया था, तो हम इतना लिख सकता हूँ। हमने निकाला है क्या, वॉल्यूम निकाला है, रेडियस सेंटीमीटर में थी तो इतना सेंटीमीटर का क्यूब, ये आंसर हो गया। कोई डाउट नहीं किसी को? हाँ इसको दशमलव में बदल सकते हो, जिनको नोट करना है नोट कर लो, फिर मैं आगे बताता हूँ। जल्दी करो, हो गया। क्वेश्चन नहीं समझ पाए तो मैं बता देता हूँ, इस क्वेश्चन को इंग्लिश में समझ लो। ये थोड़ा सा रुकना, मैं क्वेश्चन दिखा देता हूँ, क्वेश्चन देख लो फिर से। दिख रहा है क्वेश्चन? ये 28 है, थोड़ा कट रहा है। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। उसके पहले इसको इंग्लिश में पढ़ते हैं। कह रहा था कि find the amount of water displaced by a solid sphere ball of diameter 28 centimetre. Find the amount of water displaced by a solid sphere ball of diameter 28 centimetre. Okay, चल भाई आगे बढ़े नेक्स्ट। तो ये आपका हो गया इस तरह से। इसका और भी कोई पार्ट है क्या? इसमें एक और पार्ट दिया था ना भैया, इसमें एक और पार्ट दिया था ना बाबू, इसको तो कर लेना, मैं इसको मिटा देता हूँ, एक और पार्ट करवा देता हूँ। सेकेंड पार्ट कर लो। चल भैया, हैंग करने लगा इतना तेजी के साथ ही। देखो सेकेंड पार्ट में क्या है, ये आपका फर्स्ट पार्ट था। सेकेंड पार्ट में रेडियस 0.21 दिया है, कर लोगे ना सभी ऐसे बाबू, जैसे है ऐसे सेम टू सेम करना है। 14 की जगह पे 0.21 करना है। इसमें रेडियस दिया है, रेडियस तो नहीं दिया है, डायमीटर उसमें भी दिया है।
डी दिया है zero point two one metre, तो आर हो जाएगा zero point two one upon two metre. ठीक है बाबू, रख लोगे ना भैया? ऐसे रख के इस तरह से हल करना, नहीं आएगा तो मुझे बता देना, टेंशन मत लेना, लेकिन मुझे पता है तुमको दिक्कत होगी ना, तो मैं बता दूं क्या, इसको कर लोगे? चलो बता देता हूं। इसमें भी लिखोगे गोलाकार गेंद का आयतन बराबर वॉल्यूम ऑफ स्फेरिकल बॉल, ऐसे कुछ पूछा था, स्फेयर बॉल, हाँ volume of sphere ball equal दिख रहा है four upon three pi r cube होता है, पाई का मान बाईस बटा सात और आर का मान है भैया zero point two one upon two into zero point two upon upon two into zero point two one upon two. इनको काट करके हल कर देना है। सात से इनको काटोगे आपको पता है कितनी बार जाएगा, सात त्रिक इक्कीस, जीरो पॉइंट जीरो तीन जाएगा ना, बोलो कर लोगे ना? तो जीरो पॉइंट तीन आएगा। कैसे देखो, जब ये इतना रहेगा, तीन से भाग का मतलब ये है कि इक्कीस बटा ये तीन सौ हो जाएगा। क्यों हो जाएगा ना? जब इनको इक्कीस से भाग करोगे तो कितनी बार जाएगा भाई? भाग करके देख लो, तीन से काटोगे तो नीचे सौ आ जाएगा, ऊपर आ जाएगा तीन सते इक्कीस ना। मैं तीन से ही तो करा हूँ। हाँ ये तीन वाला है, ठीक है, लेकिन मुझे पहले सात वाला कर लेना था, वैसे वो भी सही है, कोई बात नहीं। तीन से काटोगे ऊपर आ जाएगा तीन सते इक्कीस, नीचे सौ, ठीक है। तो अब इसको कितना आएगा, जीरो पॉइंट सेवन। मुझे बताओ इतना सही है कि नहीं, ये सही है कि गलत है, और सही है तो कैसे, गलत है तो कैसे, चलो फट से बताओ। Zero point two one divide by किससे, सात से। सात से करो या तीन से करो, बात वही हुई। देखो इसमें भी वही चीज है जो अभी मैं बताया था थोड़ा देर पहले। यहाँ पे समझो ये गलत है, काहे को गलत है एक्चुअली में? अगर तुम पहले ऐसे देख लो, अगर मैं इसको सही मानूं तो क्या होता जानते हो, हमने तीन से भाग किया है, हम तीन से इसमें गुणा करें तो फिर से ऊपर वाला आ जाए, तो तीन से इसमें गुणा करेंगे भैया तीन से तो इक्कीस होगा बाबू, एक अंक पर दशमलव है तो इतना आएगा। लेकिन देखो ये और ये दोनों में अंतर हो गया ना, हो गया ना, हाँ। तो ऐसा कब होता है इसको मैं अभी विस्तार से आपको बता देता हूँ, थोड़ा सा रुकना, थोड़ा सा रुकना। तो यहाँ पर ये जो लिखा है ना ये भी गलत है, इसमें बीच में दशमलव लगेगा, ये चल जाए यार, क्या लगेगा बीच में? ए रुक जा, देखो इसमें क्या होगा, बीच में सात का भाग किया तो जीरो पॉइंट जीरो तीन, ठीक है। फाइनल में इनका हल कर लोगे, कैलकुलेशन कर लोगे। उसके पहले मैं आपको पहले इसको हल करना दिखा देता हूँ कैसे हुआ, नहीं तो बहुत से बच्चे कंफ्यूजन में हैं। देखो बेटा क्वेश्चन कम ही हो हल हो बाबू, लेकिन पूरा आना चाहिए। हाँ देखो जीरो पॉइंट टू वन हमने सबसे पहले सात का भाग किया ना। एक्चुअली में होता क्या है, ये इक्कीस ऊपर दो अंक पर दशमलव था, दशमलव हटा के मेरे भैया हम नीचे दो अंक जीरो बढ़ा सकते हैं। सात से भाग करेंगे, सात त्रिक इक्कीस, ये हो जाएगा सौ, यानी ये हो गया तीन बटा सौ। अब ऊपर दो अंक पर नीचे मतलब क्या होगा भैया, नीचे दो जीरो है तो ऊपर दो अंक पर हम दशमलव लगा के ऐसे लिख सकते हैं। ये हो गया आंसर। बात समझ में आई? अगर तुम इसको ऐसे भी करना चाहो, तीन का भाग सौ में, नहीं तीन से सौ में, इसका उल्टा बोलो, सौ से तीन में, तो क्या जाएगा, पहले जीरो बार जाएगा, जीरो घटाओगे तीन आएगा, कोई मतलब नहीं हुआ, दशमलव बढ़ाओ जीरो उतारो। अब देखो सौ का भाग तीस में तब भी नहीं जाएगा, तो एक जीरो और उतारेंगे साथ में, जब दो जीरो लगातार उतारते हैं तो फिर एक जीरो ऊपर जाता है, अब तीन बार जाएगा। तो इस तरीके से ये आपका हो गया, कोई डाउट नहीं ना। देखो बच्चा मैं सबका कमेंट देख रहा हूँ, पंकज कुमार, रोहित, श्वेता सिंह, पूनम, सबका देख रहा हूँ, लेकिन परेशान ना रहो। क्यों? क्योंकि क्लास आगे चलने दो। कोई डाउट होता नीचे स्क्रीन पर नंबर चल रहा है, उस पर फोन कर लेना। चलो तो अब मैं ये मिटा देता हूँ, ये मैं सिर्फ समझाने के लिए यहाँ पे किया था। क्वेश्चन नंबर तीन का यहाँ पे हल है। तो ये सभी समझ गए, इनको हल तो कर लोगे ना यार, करके देखो कितना आएगा फटाफट। Zero point zero zero four eight something आएगा। मल्टीपल करके देखो, मैं किया था, मुझे याद है आंसर। ठीक है, आ, कहो तो मैं और कुछ हल कराऊं, चलो करो इनको और थोड़ा कर लो। दो से काटोगे ये ग्यारह आ जाएगा, दो से इसको काट दो ये दो दूना चार आ जाएगा, ये दो से ये दो भी कट गया, यानी दो से नीचे सब खत्म हो गए। तीन से इसको काटो तो जीरो पॉइंट जीरो सात। फाइनल में ऊपर क्या बचा, ग्यारह गुणा इनका गुणा करोगे तो सात त्रिक इक्कीस, इक्कीस आएगा और दो दो चार अंक पर दशमलव लगेगा तो zero point zero zero two one. ठीक है, ऊपर ऊपर का हिसाब हो गया। अब भैया जीरो पॉइंट टू वन का गुणा कर लो बाबू, इनका सब का मल्टीपल कर लो आप, कहीं कुछ गड़बड़ हो जाए तो मुझे बता देना कि हाँ कुछ गड़बड़ हो गया है। कर लोगे ना?
यार एक काम ना करते हैं हम लोग, एक मिनट रुको, थोड़ा सा लंबा काहे को बढ़ाएं, थोड़ा रुको, थोड़ा सा बस, थोड़ा रुको। जब मैं इसको सात से काटा था ये तीन आया था, तो एक काम करता हूं मैं, पता है क्या, देखो इसको मिटाओ पहले बता रहा हूँ, एक सेकेंड रुकना बस, हट जब आए। देखो हम इसको सात से काट के तीन लाए थे, हम तीन को काटेंगे अलग नहीं, इसी को काटेंगे, तो जीरो पॉइंट जीरो वन आएगा। क्या आएगा? जीरो पॉइंट जीरो वन आएगा। और ये आपका इक्कीस जो है दशमलव में जैसे भी था वैसे का वैसे रहेगा, तो हमें हल करने में आसानी होगी। Zero point zero one into twenty one का ट्वेंटी वन में क्या होगा, मल्टीपल होगा, आपको स्क्वायर याद होगा ट्वेंटी वन का। एक मिनट रुक जा यार, इसको मुझे सेफ रखना है, काटना नहीं है, रुक जाओ। जीरो पॉइंट टू वन, इन दोनों का मल्टीपल करोगे तो चार सौ इकतालीस आएगा। चार सौ इकतालीस चार अंक पर दशमलव लगाओगे तो जीरो फोर फोर वन, ठीक है, ठीक है भैया, इनका गुणा कर लो फटाफट सभी, मीटर का क्यूब आएगा जो भी आएगा, तो zero point zero zero four eight five कितना आएगा, फोर एट फाइव। और ये किस में था, मीटर में था राशि, देखो, अरे दूसरा क्वेश्चन कहाँ गया, मीटर में था, हाँ मीटर में ही था, ठीक है। तो ये हो गया मीटर का स्क्वायर, ठीक है, कोई डाउट नहीं। आगे बढ़े, चलो अगला नेक्स्ट। देखिए समझने में थोड़ा टाइम लग सकता है, थोड़ा टाइम लग सकता है, लेकिन कोशिश करिए। क्वेश्चन नंबर तीन, यार क्वेश्चन तो ढेर सारा है, मुझे लगता है ज़्यादा टाइम लग जाएगा क्या। इसको हिंदी में देखो, मैं इंग्लिश में पढ़ के सुना दे रहा हूँ, इंग्लिश में पढ़ के सुना दे रहा हूँ, देख लो। कह रहा धातु की क्या है, एक गेंद है। ए भैया क्या कर रहे हो, देखो क्वेश्चन इंग्लिश में कह रहा the diameter of the metallic ball, the diameter of the metallic ball मतलब धातु की बॉल इज 4.2 सेंटीमीटर। तो कह रहा फिर what is the mass of the ball, तो मास मतलब द्रव्यमान क्या है उस बाल का। If the density of the metal is 8.9 gram per centimetre cube, यानी धातु की एक गेंद है जिसका व्यास 4.2 सेंटीमीटर है, इस धातु का घनत्व जो है 8.9 ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर है। तो इस गेंद का द्रव्यमान ज्ञात कीजिए, मास ज्ञात कीजिए, समझ रहे हो, है सिंपल है, हो जाएगा। कैसे हो जाएगा देखो, देखो और समझो। चलो एक धातु की गेंद है, ए भाई यार रुक जाना यार, एक धातु की क्या है, गेंद है। आ, देखो मैं तुम्हें दिखाता हूँ क्या, मान लो ये धातु की गेंद यही है, इसको क्या मान लो, चलो गेंद मान लो, ठीक है। समझना समझना क्या कह रहा है, इसको अगर हम धातु की गेंद मान लिए, कह रहा है इसका व्यास 4.2 है, तो व्यास 4.2 का मतलब जान रहे हो यार, व्यास बोल रहा है, हाँ व्यास मतलब डी, ये ये कितना है पूरा पूरा 4.2 सेंटीमीटर है। यदि धातु का घनत्व, तो इसका जो डेंसिटी है 8.9 प्रति ग्राम, सॉरी ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर है, तो इसका क्या निकालना है, मास। देखो इसका एक सूत्र होता है मास का, पता है, द्रव्यमान का एक सूत्र होता है, किससे गुणा करते हैं जानते हो? कमेंट करके बताओ जो लोग साइंस पढ़े हो, पढ़े हो ना। चलो चल भैया आ जाना मेरे राजा, तुम आ जाना इधर। क्वेश्चन दिख रहा है, चलो हल करते हैं, आओ चलो लिखो। आ, सबसे पहले लिखो भैया, लिखो लिखो लिखो, क्या लिखोगे, लिखो। गिवन, गिवन मतलब दिया है, जो दिया लिखो। Given D equal four point two centimetre, so R equal four point two upon two, यानी ये कटेगा तो 2.1 सेंटीमीटर, ठीक है, डन। अब डेंसिटी बराबर क्या हो जाएगा, क्योंकि इसमें डेंसिटी दिया है, देखो मास बराबर होता है डेंसिटी गुणे वॉल्यूम, यानी आय द्रव्यमान बराबर क्या होता है, हम्म घनत्व का आयतन से गुणा कर देते हैं, ये सूत्र होता है, लेकिन हमें सबसे पहले आयतन तो पता होना चाहिए। तो लिखो लिखो लिखो, volume of sphere, volume of sphere Hindi में लिखोगे गोले का आयतन बराबर, गोले का आयतन बराबर चार बटा तीन पाई आर का क्यूब, ठीक है, डन। सारे मान रख दीजिए। चार्ज है ना बैटरी, हाँ चार्ज तो दिख रहा है। चलो भाई सारे मान रख दीजिए फटाफट।
हाँ रख लो भैया, है तो बहुत आसान लेकिन बहुत मेहनत करवा रहा है, मजदूरी करवा रहा है एकदम ना। टू पॉइंट वन दिया है, हल करना ही बहुत लंबी कहानी इसमें। आओ इधर से मान रखते हैं, फोर अपान थ्री पाई का मान twenty two upon seven into R का मान क्या है two point one into two point one into two point one. ठीक है भैया, क्वेश्चन को मैं साइड कर देता हूँ अभी के लिए। चल इधर चला जा तू। चलो फिर वही कहानी हो गई यहाँ पर। देखो सात से इनको हम काटेंगे, हम मान लेते हैं कि दशमलव नहीं लगा तो क्या होगा, तीन बार, अ, तीन बार जाएगा भैया, कितनी बार जाएगा, तीन बार। दशमलव चूंकि एक अंक पर लगा था इसलिए एक अंक पर दशमलव लगा देंगे। अब इनको हम तीन से काटेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन एक कम तीन और एक अंक पर दशमलव था इसलिए एक अंक पर दशमलव लगा देंगे। यहाँ पे सभी को समझ में आ रहा है, नहीं आ रहा तो जूम कर देंगे, ठीक है, टेंशन नहीं लेने का। चलो अब देखो भाई ये हो गया खत्म, और ये हो गया आपका बाईस दो चौका अट्ठासी इंटू इक्कीस का इक्कीस में करोगे, आपको पता है कि चार चार एक आता है, क्यों आता है कि नहीं बता देना मुझे, चार चार एक आता है ना, लेकिन ये एक और एक दो अंक पर दशमलव हो जाएगा पीछे से तो फोर पॉइंट फोर वन आएगा। क्यों आएगा, लेकिन एक मिनट रुको, ये फोर पॉइंट फोर वन तो आएगा लेकिन इसमें साथ में पॉइंट वन एक और है, इसका मतलब इसका गुणा होगा तो एक अंक दशमलव और इधर खिसक जाएगा, तो ये eighty eight into zero point four four one हो जाएगा। इनका जब गुणा कर लोगे मेरे भाई तो कितना आएगा जानते हो तुम कि नहीं? कर लोगे ना, थर्टी एट पॉइंट समथिंग आएगा, थर्टी एट पॉइंट समथिंग, वही हो गया आंसर। चलो आगे बढ़े, थर्टी एट तो आएगा, हाँ एट एट और ये सेंटीमीटर का क्यूब। इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड कंप्लीट हो गया, कोई डाउट नहीं किसी को। क्वेश्चन इंग्लिश में पढ़ा था कि नहीं मैं? आ, पढ़ा तो था। चलो फोर नंबर, अगला फोर नंबर क्वेश्चन दिखाया जाए। फोर नंबर क्वेश्चन होमवर्क रहेगा बच्चा, क्योंकि अब मैं तीन करवा दिया इकट्ठा, तो अब एक ही होमवर्क भी कर लेना, क्योंकि आप लोग बहुत लापरवाह टाइप के हो जा रहे हो। चलो ये होमवर्क कर लेना, धातु के गेंद का व्यास दिया है, ये तो तीसरा क्वेश्चन है यार, एक मिनट रुक जा, चौथा क्वेश्चन दिखाओ भाई।
चंद्रमा है इसमें। देखो क्या कह रहा है, कह रहा है चंद्रमा का व्यास पृथ्वी के व्यास का लगभग एक चौथाई है, तो चंद्रमा का आयतन पृथ्वी का आयतन की कौन सी भिन्न है? इसको करना नहीं आएगा तो मुझे बताना। अगला फाइव नंबर, चलो फाइव नंबर में मैंने कलर भी चेंज कर दिया है, थोड़ा सा कुछ अलग मूड हो जाए। दिख रहा है? कह रहा व्यास टेन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर वाले एक अर्धगोले कटोरे में कितने लीटर दूध आ जाएगा? भैया हो एक सेमी स्फेयर दिया है, कह रहा है इसमें कितना लीटर दूध आएगा, और टेन पॉइंट पाँच इसका हाँ त्रिज्या दिया है। चलो हल करो, लिखो गिवन, गिवन मतलब दिया है आर बराबर टेन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, अर्धगोला है, याद रखना क्या है, हेमीस्फेयर है, ठीक है। हेमीस्फेयर कैसे बनता है जानते हो? देखो हेमीस्फेयर ऐसे कुछ बनता है, ऐसे कुछ बनता है, ठीक है भैया। तो क्या बाबू ये हेमीस्फेयर है? यार आप तो ये हैंग कर रहा है, थोड़ा सा पैनल हैंग कर रहा है। ये क्या है, गोला है। तो आर बराबर कितना हो जाएगा अगर ये डी का मान दिया है? ये व्यास दिया था यार, क्वेश्चन में कह रहा था, क्या था व्यास? हाँ। थोड़ा रुकना, ये डी नहीं दिया है, मतलब आर नहीं दिया, डी दिया है, ठीक है भैया। क्या था, डी था ये। तो आर बराबर यहाँ से निकालोगे तो टेन पॉइंट पाँच बटा दो हो जाएगा बस। तो हल कर लो, लिखो वॉल्यूम ऑफ हेमीस्फेयर या फिर अर्धगोले का आयतन बराबर, अर्धगोले का आयतन बराबर लिखो, अर्धगोले का आयतन बराबर। यार थोड़ा हैंग कर रहा है आज भैया, ये मजा नहीं आ रही उस तरीके से।
तो क्या हो जाएगा? टू अपान थ्री और ये पाई आर का कितना हो जाएगा? क्यूब ना? मान रख देते हैं सारा, आप तो हल करना ही है, इसको फंसाया हूं तो चाहे जितना हैंग करे ये। ये क्वेश्चन करने के बाद ही कुछ करेंगे, कुछ सोचेंगे। तो रुकना थोड़ा, ये हो गया डन, कोई दिक्कत नहीं किसी को। चलो अब इस फार्मूले में सारे हमें क्या करना है भैया, मान रख देना है बाबू। क्या करना है इसमें, सारे मान रख देने आपको। डन। इनको ले आओ इधर साइड में, क्योंकि उधर जगह नहीं है। आजा आजा आजा। चलो तो रख देते हैं टू अपान थ्री, पाई का मान कितना रखोगे, बाईस बटा सात, बाईस बटा सात इंटू are का मान ten point five upon two. देखो इसका मान क्या करेंगे, तीन बार है क्यूब तो तीन बार इसका क्या होगा, गुणा होगा आपस में, ठीक है। तो ये हो जाएगा टेन पॉइंट पाँच इंटू टेन पॉइंट पाँच, दिख रहा है, इंटू टेन पॉइंट पाँच। इधर जगह कम है इसलिए नीचे लिख दे रहा हूँ थोड़ा सा। तीन से इनको काटोगे मेरे भैया तो आपको पता है एक अंक पर दशमलव लगा है, तीन त्रिका नौ, तीन पचे पंद्रह, एक अंक पर दशमलव यहाँ लग जाएगा। सात से इनको काटोगे, सात एकम सात, सात पचे पैंतीस, और चूंकि एक अंक पर दशमलव था इसलिए यहाँ पर एक अंक पर दशमलव लगेगा। आगे बढ़ो, बाईस का इसमें गुणा करोगे तो चौवालीस हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं किसी को। जीरो पॉइंट पाँच और इनका सब का मिला के गुणा कर लोगे तो पचपन पॉइंट समथिंग आएगा यार ये, लेकिन कुछ गड़बड़ है का? एक मिनट रुकना रे बाबा, रुकना ना, रुकना ना। यहाँ पे रेडियस क्या दिया था, बटा दो था ना सब में, रेडियस में देखो बटा दो था सब में, यहाँ तो कहीं लिखे ही नहीं हो, यही गड़बड़ है। चल भैया आजा, थोड़ा हैंग कर रहा है इसलिए, और मेरा दिमाग भी इसी में हैंग कर रहा है। तो ये यार ये फिर कटेगा भी नहीं, एक मिनट जान रहे हो, ये फिर कटेगा भी नहीं, फिर कटेगा तो कुछ और आएगा, कुछ अलग तरीके से कटेगा। सारा मान फिर फिर रखो, सब लोचा हो गया। ये हैंग कर रहा है पहली बात तो आज पैनल बहुत दिमाग का दही बना के रखा है इसने, इतना लाखों रुपए खर्चा करवाया फिर भी हैंग कर रहा है ये। दो बटा तीन पाई का मान बाईस बटा सात इंटू are का मान टेन पॉइंट पाँच बटा दो, ठीक है, रखेंगे साथ में टेन पॉइंट पाँच बटा दो इंटू टेन पॉइंट पाँच बटा दो इंटू टेन पॉइंट पाँच बटा दो, ठीक है, डन। इनको अब क्या करोगे आप, दो से ये काट सकते हो, ये हुई ना बात, दो से दो खत्म। इनको दो से काटो एक, इनको दो से काटो ग्यारह। जो मैं कट कर रहा हूँ वो तुरंत लिख जाएगा कुछ सेकेंड बाद, टेंशन मत लेना, ठीक है, पक्का। अब देखो ऊपर सब निपट गए भाई, ऊपर सब निपट गए। हम्म, नीचे से कौन निपटेगा? ये भी कट सकता है तीन से, इनको काटो तो तीन त्रिका नौ, तीन पचे पैंतीस, वन डिजिट पे पॉइंट लगेगा, ठीक है। सात से इनको काट दो, कोई दिक्कत नहीं है, तो कितना आएगा, जीरो पॉइंट पाँच। सबका गुणा करोगे मेरे भाई तो ग्यारह गुणा, देखो जीरो पॉइंट पाँच, ये क्या है जीरो पॉइंट पाँच और टेन पॉइंट पाँच और टेन पॉइंट पाँच का दो बार गुणा करोगे सबका फिफ्टी फाइव आएगा लगभग, ठीक है, फिफ्टी फाइव के लगभग में आएगा। तो पहले एक बार लिख लेते हैं तब करेंगे। नीचे अभी एक दो बच रहा है, एक दो बच रहा है, ये हो जाएगा ग्यारह गुणे fifty five point one two five आएगा, नीचे कितना आएगा दो। थोड़ा हैंग मार रहा है ये, हाँ चलें आगे बढ़े, कोई दिक्कत नहीं। इनको भाग करोगे छः सौ छः लगभग आएगा। किसको भाग करोगे, पहले गुणा तो करोगे। अरे गुणा कर लो ना यार, ग्यारह से ग्यारह पचे पचपन पाँच हासिल आया पाँच, ग्यारह पचे पचपन पाँच, अरे पचपन में पाँच जोड़ोगे इकसठ होगा, पॉइंट में भी है तो छः सौ छः लगभग जाएगा। कितना जाएगा, छः सौ छः पॉइंट समथिंग आएगा, तीन नौ के लगभग, तीन सात पाँच, तीन सात पाँच आएगा। गुणा करके देख लो, कोई दिक्कत है तो बता देना मुझे। ये तीन सौ तीन दशमलव समथिंग आएगा। अरे समथिंग मतलब क्या, तीन सौ पचहत्तर का आधा कितना होगा, एक सौ सतासी के लगभग ना, तो एक सौ सतासी लिख दो बस। ये क्या हो रहा था, क्या निकाल रहे थे हम लोग, स्फेयर ना, स्फेयर का वॉल्यूम, हेमी स्फेयर का ना, तो क्यूब में होगा, किस में होगा, क्यूब में। ये सेंटीमीटर में है तो क्या होगा, सेंटीमीटर क्यूब। ये हो गया आपका आंसर। इसमें कोई डाउट नहीं, कोई तकलीफ नहीं। आगे बढ़े, बस हो गया। ठीक है बेटा बाबू, ठीक है। तो ये पांच नंबर क्वेश्चन तक यहाँ तक हो गया है। इसका अगला मैं आपको बस तुरंत नेक्स्ट बता रहा हूँ, कहीं जाना नहीं कोई, ठीक है। इतना नोट कर लो, इसका पीडीएफ PVR Study के Telegram channel पे देंगे। थोड़ा ये हैंग कर रहा है, बस दो मिनट लगेगा, मैं आगे बढ़ रहा हूँ। चलो आगे बढ़े, जल्दी चलो आगे बढ़े फटाफट। चल भाई अगला क्वेश्चन नेक्स्ट।